हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
तो दोस्तों बात कर लेते हैं vikas multicorp स्टॉक के बारे में। Vikas multicorp share price today और इसकी क्या खास अभी न्यूज़ चल रही है मार्केट में, ये स्टॉक आपको क्या करंट मार्केट प्राइस में बाय करके चलना चाहिए और क्या स्टॉप लॉस, क्या टारगेट हम इसमें देख सकते हैं फ्यूचर में, और क्या ये स्टॉक फ्यूचर मल्टीबैगर स्टॉक हो सकता है, इसके ऊपर एक डिटेल चर्चा हम कर लेते हैं। जैसे आपको पता है मेरे लास्ट वीडियो में मैंने आपको बहुत क्लियर मेंशन किया था, जब स्टॉक पाँच रुपये साढ़े पाँच रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, मैंने बहुत क्लियर मेंशन किया था इसको अभी बाय मत करना, आप वेट कीजिए चार रुपये बीस पैसे आने का। तो ये स्टॉक ऑलमोस्ट उस प्राइस में आने वाला है, चार रुपये पचास पैसे के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। तो क्या चार रुपये बीस पैसे में जैसे मैंने बोला आपको, तो आपको क्या उसमें बाय करना चाहिए? तो देखो मैंने बोला बिल्कुल सही। तो अगर मैं आपकी जगह होता, ठीक है, मान लीजिए अगर मैं इसको बाय करूंगा तो मैं क्या चार्ट में देखता हूं और मैं क्या मेरी पीछे की साइकोलॉजी रहती है स्टॉक को बाय करने की, वो समझिए आप। तो अगर मैं स्टॉक को बाय करूंगा तो मैं चार रुपये बीस पैसे के आसपास ना आंखें बंद करके बाय नहीं करूंगा, ठीक है। मतलब कि मार्केट में दो प्रकार के ट्रेडर होते हैं, एक होता है जो रिस्क ले सकता है, अगर आप रिस्क टेकिंग प्लेयर हो तो आंखें बंद करके बाय कर लो चार रुपये बीस पैसे में और स्टॉप लॉस लगा लो ये जो आपको दिख रहा है दो रुपये के नीचे, ठीक है। लेकिन अगर आप रिस्क टेकिंग प्लेयर नहीं हो और स्मार्ट ट्रेडर हो मेरे तरह, मतलब स्मार्टली प्ले करते हो, तो आप क्या कीजिए, चार रुपये बीस पैसे में या चार रुपये के आसपास वेट कीजिए कंफर्मेशन का। कंफर्मेशन का मतलब क्या होता है कि आप वेट कीजिए कि वहाँ पर कुछ प्राइस एक्शन बने तब उसको आप बाय कीजिए। अब वो प्राइस एक्शन कैसे होता है अगर आपको जानना है तो इस वीडियो को अंत तक देख लेना, छोटा सा वीडियो होगा दो या तीन मिनट का, ठीक है। देख के अच्छा लगेगा तो शेयर कर देना, शेयर कर देना वीडियो को। और शेयर कहाँ करोगे, फेसबुक में, व्हाट्सएप में, टेलीग्राम में, जहाँ कर सकते हो वहाँ कर देना, लेकिन हाँ और लाइक भी पक्का कर देना, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं एनालिसिस। आपके सामने पहले मंथली चार्ट खोल देता हूँ। तो पहली बात तो सपोर्ट क्यों लेगा चार रुपये बीस पैसे में, उसका, उसका एक रीजन समझ लीजिए, क्योंकि यहाँ इसका सपोर्ट एरिया था ये, तो ये मुझे लगता है डेफिनेटली एक बार टेस्ट कर सकता है। एक रीजन बहुत क्लियर यही है कि एक सपोर्ट एरिया है, इसलिए सपोर्ट लेगा चार रुपये बीस पैसे में, चार रुपये के आसपास, ठीक है। दूसरा जो रीजन है, अगर आप इसमें एक स्ट्रेटजी लगाते हो, मतलब एक इंडिकेटर लगाते हो, इंडिकेटर क्या होता है देख लीजिए वो भी, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग इंडिकेटर को यूज़ करते हैं तो मैं भी उसमें से यूज़ करता हूँ। तो इसमें अगर आप डार्विस बॉक्स करके इंडिकेटर है, आपको मिल जाएगा इंडिकेटर सेक्शन में, आप डार्विस सर्च मारना आपको मिल जाएगा, वो लगा लो डेली चार्ट में। आप लेफ्ट की साइड देखोगे तो ये सपोर्ट एरिया था इसका, यहाँ पर ये सपोर्ट एरिया है इसका डार्विस के अकॉर्डिंग, ठीक है। मतलब इसके ऊपर अगर ये ब्रेक करता है, इस एरिया के ऊपर इस अगर ये ब्रेक करता है स्टॉक, डार्वेस के अकॉर्डिंग अगर ये एरिया ब्रेक होता है इसका तो ये स्टॉक रॉकेट हो जाएगा। और ये हुआ भी, देखो जैसे ये एरिया ब्रेक करा इसने, आपको चार्ट में देखने को मिल सकता है, जैसे ब्रेक किया ये स्टॉक रॉकेट हो गया, हो गया ना, देख सकते हो ऊपर गया कितना ऊपर। तो इसी बॉक्स की वजह से देखो ये सपोर्ट एरिया भी लग रहा है, और ये जो एरिया है ये बिल्कुल मेरे सपोर्ट प्राइस के आसपास बना है, जो निकल के आता है चार रुपये के आसपास, ठीक है। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूँ, एक तो प्राइस एक्शन बोल रहा है कि चार रुपये सपोर्ट एरिया है, और जो एक इंडिकेटर है वो भी कह रहा है कि हाँ ये एक सपोर्ट एरिया है। तो दो चीज़ें हमें मिल गई कंफर्मेशन। लेकिन अब तीसरा कंफर्मेशन ट्रेड डालने का, मतलब आपको इन्वेस्ट करने का, वो कैसे मिलेगा? देखो अब वो मिलेगा आपको एक प्राइस एक्शन से। या तो प्राइस एक्शन होता है, देखो आप दो टाइम फ्रेम हम यूज़ करते हैं प्राइस एक्शन के लिए, या तो डेली करो या वीकली करो, अब आपकी मर्जी। अगर डेली करोगे उसमें रिस्क ज़्यादा होगा और प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा, और वीकली करोगे तो उसमें रिस्क कम होगा, प्रॉफिट भी कम होगा। तो आप अब डिसाइड कर लो आपको क्या करना है। मैं अगर आपके जगह होता तो मैं वीकली यूज़ करता, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, चार रुपये के आसपास ना हम वेट करेंगे एक वीकली कैंडल फॉर्मेशन का, जो एक बुलिश कैंडल हो, एक हरी कैंडल बने, और जैसे एक हरी कैंडल इसके ऊपर बनेगी, इसके ऊपर बनेगी, हम उसके हाई में बाय करेंगे। एग्जाम्पल के तौर में आपको मैं एक चार्ट दिखा देता हूँ, उससे आपको समझने में आसानी होगी। एक एग्जाम्पल है चार्ट का, ये मंथली चार्ट है, मान लीजिए स्टॉक ऊपर गया, नीचे गिर गया, ठीक है। अब आपको, अगर आपको यहाँ के इसको बाय करना नीचे गिरते हुए, तो हम कैसे बाय करेंगे? आंखें बंद करके तो कहीं बाय नहीं कर सकते, तो उसका एक तरीका होता है, एक स्ट्रैटेजी बनानी पड़ती है। तो मेरी क्या स्ट्रैटेजी है कि एक हरी कैंडल बने, तो देखो एक हरी कैंडल ये बनी, बनी ना, इसका हाई ब्रेक हुआ, इसका हाई अगले महीने ब्रेक नहीं हुआ, तो हमारा, हमने बाय हमारा ट्रिगर नहीं हुआ, ठीक है। फिर हम आगे गए, इसने लो तोड़ दिया, हमने वेट किया, हमने वेट किया, तीन महीने तक वेट किया, कुछ नहीं हुआ। और चौथे महीने देखिए एक हरा कैंडल बना अच्छा सा, ठीक है, और अगले महीने इसका हाई ब्रेक हो गया, तो हमारा जो ट्रेड एक्टिव होगा वो इसके हाई के ऊपर ट्रेड एक्टिव होगा, समझ रहे हो। तो ऐसा कुछ हरा कैंडल बने उसका हाई ब्रेक हो, और स्टॉप लॉस उस कैंडल का लो हम स्टॉप लॉस लगा लेंगे, ठीक है। एक स्टॉप लॉस वो होगा उसी कैंडल का लो मंथली कैंडल का, और दूसरा स्टॉप लॉस हम लगाएंगे दो रुपये के नीचे क्लोजिंग बेसिस में। तो ये आपको कंफर्मेशन लेना है इस स्टॉक में, ठीक है। तो आपको आशा करता हूँ समझ आया होगा ये वीडियो कि आपको vikas multicorp share price should you buy और नॉट. तो as per my thinking you should invest once take support around four rupees, लेकिन वीकली कैंडल में सपोर्ट लेगा तो आप इसको बाय करके चलिए, डेफिनेटली आपको अच्छी रिटर्न निकाल सकता है। टारगेट की हम बात कर लेते हैं, तो टारगेट देखो दोस्तों, ये आपका रेजिस्टेंस एरिया है जो निकल के आता है साढ़े छः रुपये के आसपास, तो साढ़े छः रुपये के आसपास एक बार प्रॉफिट बुकिंग बनती है। और अगर सात रुपये के ऊपर ही क्लोज कर देता है तो फिर हम आगे के टारगेट के लिए देखेंगे इसमें चार्ट में कि प्राइस एक्शन क्या चल रहा है, मार्केट के सेंटीमेंट कैसे है, nifty कैसे काम कर रही है और स्टॉक की क्या न्यूज़ उस समय चल रही है। ठीक है, तो भाई मेरे हिसाब से ये स्टॉक डेफिनेटली सपोर्ट ले सकता है, लेकिन लेकिन एक कंफर्मेशन का वेट करना, उसके बाद आप डिसाइड करना कि आपको बाय करना है या नहीं करना। अब आप पूछोगे सर क्या आप इसको vikas multicorp स्टॉक को बाय करोगे? मैं बोलूँगा मैं शायद स्टॉक को बाय नहीं करूँगा, ठीक है, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे ऑप्शन है दूसरे जिसमें पैसा बन सकता है, तो इसमें मैं शायद इन्वेस्ट नहीं करूँगा। अगर आपको करना है तो आप कर सकते हो। कुछ भी कमेंट है नीचे कमेंट कर दो, डेफिनेटली मैं रिप्लाई कर दूंगा। बहुत सारे आप लोग कहते रहते हो कि इसका वीडियो बनाओ उसका वीडियो बनाओ, नीचे कमेंट करो, जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं अलग से हर, हर स्टॉक का एक वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। जो मेरी प्राइस एक्शन कहता है, जो मेरी चार्ट की नॉलेज है, उतना मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ। तो नीचे कमेंट कर दो, डेफिनेटली रिप्लाई कर दूंगा या वीडियो के माध्यम से रिप्लाई कर दूंगा। तो अभी तक अगर वीडियो देखा है तो भाई शेयर कर देना, टेलीग्राम में, फेसबुक
लाइक पक्का करके जाना।
लाइक पक्का करके जाना।
चलो मिलता हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में।
अगर आप लाइक करते हो तो इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और एक तरह से हमारा appreciation gift होता है।
Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.